नमस्कार दोस्तों, आज हम तृतीय पाठ का अभ्यास करने वाले हैं और पाठ का नाम है व्यायाम सर्वदा पथ्य। व्यायाम मतलब व्यायाम, एक्सरसाइज, सर्वदा मतलब हमेशा, पथ्य मतलब कल्याणकारक है। व्यायाम हमेशा कल्याणकारक होता है, इसलिए हर रोज व्यायाम करना चाहिए। इस पाठ में व्यायाम का महत्व बताया है, एक्सरसाइज क्यों करनी चाहिए उसके बारे में बताया गया है। तो हम पहले श्लोक पढ़ेंगे, उसके बाद उसका अन्वय और उसके बाद उसका अर्थ। शरीरायास जननम कर्म व्यायाम संगीतम तत्कृत्वा तु सुखम देहम विमृदनीयात समन्ततः। तो चलिए अन्वय पढ़ते तो फिर हमें अर्थ अच्छी तरह समझ में आ जाएगा। शरीर आयास जननम कर्म, शरीर मतलब बॉडी, और बॉडी मतलब शरीर के द्वारा जो मेहनत की जाती है, आयास मतलब मेहनत, परिश्रम, और उससे जो जननम, उससे जो क्रिएट हुआ, निर्माण हुआ, जो कर्म है, उस कर्मों को ही व्यायाम नाम दिया जाता है। व्यायाम संगीतम, व्यायाम कहा जाता है। तत्कृत्वा तु समन्ततः, उसे करके, तत्कृत्वा मतलब उसे, मतलब किसे, उस व्यायाम को करके, तो समन्ततः पूरी तरह से, पूरी ओर से, सुखम देहम, सुखी देह को विमृदनीयात मतलब उस सुखी देह की मालिश करनी चाहिए। तो कहने का तात्पर्य यही है, व्यायाम किसे कहा जाता है? जो शरीर के मेहनत के द्वारा जो कर्म होता है उसे ही व्यायाम कहा जाता है। ऐसे व्यायामी शरीर को पूरी तरह से मालिश करनी चाहिए, ऐसा उसका कहने का तात्पर्य है। तो अर्थ हम पढ़ेंगे हिंदी में, शरीर के मेहनत से निर्माण कर्म को व्यायाम कहा जाता है। उसे करके, उसे मतलब व्यायाम को करके पूरी तरह से सुखी शरीर की मालिश करनी चाहिए। दूसरा श्लोक, शरीरोपचय कांतिर गात्राणाम सुविभक्तता दीप्ताग्नित्वम अनालस्यम स्थिरत्वम लाघवम मृजा। पहले अन्वय, शरीरोपचय, शरीर का उपचय होता है, उपचय मतलब वृद्धि, मतलब सुदृढ़ बनता है शरीर, किससे? व्यायाम से। इस श्लोक में व्यायाम का फायदा क्या होता है वह बताया गया है। कांति ही, कांति मतलब तेजस्विता, एक चमक आ जाती चेहरे पर हो, बॉडी पर हो। गात्राणा मतलब हमारे शरीर की सुविभक्तता, मतलब शरीर एक सौंदर्यशील दिखता है, सुंदरता एक दिखने लगती है शरीर के हर एक पार्ट की। दीप्ताग्नित्वम भूख लगती है, दीप्ताग्नित्वम मतलब भूख लगना। अनालस्यम हमेशा उत्साहित रहना, मतलब आलसी न रहना, ये व्यायाम का फायदा है। स्थिरत्वम, स्थिरत्व मतलब दृढ़ता, एक निश्चयता आ जाती है। लाघवम एक हल्कापन महसूस होता है, हमेशा ऐसा बोझ नहीं लगता है, एकदम हल्का सा लगता है। वो मृजा, मृजा मतलब शुद्धि होती है, तो शुद्धि किसकी होती है? पूरी शरीर की शुद्धि होती है, किससे? व्यायाम से। इस तरह शब्दशः अभी अर्थ हम पढ़ते हैं हिंदी में।
व्यायाम करने से शरीर की वृद्धि होती है, शरीर की चमक बढ़ती है, शरीर की सुंदरता होती है, भूख लगना मतलब भूख लगती है, उत्साहित होता है व्यायाम से, दृढ़ता एक निश्चयता आ जाती है, दृढ़पन, हल्कापन आ जाता है, बॉडी में एक हल्कापन महसूस होता है, उसके वजह से हम कुछ भी काम करने में तुरंत तैयार रहते हैं और शुद्धि होती है, मतलब शरीर की शुद्धि होती है। तीसरे श्लोक में भी व्यायाम का महत्व बताया गया है कि व्यायाम करने से क्या-क्या फायदे होते हैं। तो पहले श्लोक पढ़ते हैं, श्रम क्लम पिपासोष्ण शीतादीनां सहिष्णुता आरोग्यम चापि परमं व्यायामाद उपजायते। पहले अन्वय पढ़ते, श्रम क्लम थकान, थकान करने की शक्ति निर्माण होती है। जो हम मेहनत करते, श्रम, श्रम मतलब मेहनत परिश्रम करते, और उससे जो थकान निर्माण होती, क्लम मतलब थकान, तो उसे सहन करने की शक्ति निर्माण होती है। पिपासा, कभी-कभी हम बहुत प्यासे हो जाते तो प्यास सहन करने की भी शक्ति हो जाती है। उष्णता, उष्ण मतलब उष्णता, गर्मी, गर्मी सहन करने की शक्ति मिलती है। शीतादि नाम, शीतादि, शीत मतलब ठंडी, ठंडी आदि की भी सहिष्णुता, उसे सहन करने की शक्ति मिलती है। किससे? व्यायाम से। परमम आरोग्यम च, च मतलब और, परमम मतलब श्रेष्ठ, एक अच्छा आरोग्य, एक अच्छी लाइफ, एक अच्छा आरोग्य अपि भी व्यायामात उपजायते, व्यायाम से ही मिलता है, व्यायाम से ही निर्माण होता है। यदि आप व्यायाम करोगे तो आपके पास ये सब चीज़ें आपको मिलेगी, ये आप सब चीज़ें सहन कर पाओगे, ठंडी हो गर्मी हो सब आप सहन कर सकते हो, आपको एक अच्छा आरोग्य मिलेगा, एक अच्छी लाइफ मिलेगी। चौथा श्लोक, न चास्ति सदृशं तेन किंचित स्थौल्यापकर्षणं न च व्यायामिनं मर्त्यम अर्दयन्त्यरयो बलात्। तो पहले अन्वय पढ़ लेते। स्थौल्यम अपकर्षणम, स्थौल्य मतलब स्थूलता, मोटापा, अपकर्षणम दूर हो जाता है, मतलब मोटापा दूर हो जाता है, किससे? व्यायाम से। तेन सदृशम उसके जैसा, किंचित न अस्ति कुछ भी नहीं है, उसके जैसा मतलब उस व्यायाम के जैसा कोई भी दूसरा औषध नहीं है मोटापा दूर करने के लिए। यदि कोई चाहता है मेरा मोटापा दूर हो तो व्यायाम करे, ऐसा इसमें बताया गया है। मर्त्यम व्यायामिनम अरयः बलात् न अर्दयन्ति। मर्त्यम मतलब मरणशील, मतलब जिसका मरण नजदीक आया या बूढ़ा हो चुका है, ऐसा व्यायामिनम, ऐसा व्यायामी व्यक्ति जो हमेशा व्यायाम करता आ रहा है, ऐसे व्यक्ति को भी अरयः शत्रु बलात् न अर्दयन्ति, बल से उसे कुचल नहीं सकते हैं। तो इसका फायदा है यही है कि व्यायाम की वजह से उसका शरीर इतना दृढ़ रहता है कि उसे शत्रु भी कुछ नहीं कर सकते हैं। पांचवा श्लोक, न चैनम सहसाक्रम्य जरा समधिरोहति स्थिरी भवति मांसम च व्यायामाभिरतश्च च। पहले अन्वय समझ लेते। जरा च एनम सहसा आक्रम्य, च मतलब और, और मतलब अभी पहले भी व्यायाम का महत्व बताया है और वापस वो व्यायाम का ही महत्व बता रहे। जरा मतलब बुढ़ापा, एनम मतलब इसको, सहसा मतलब अचानक, इस, इसको मतलब जो व्यायाम करता है उसको, सहसा मतलब अचानक, आक्रम्य आक्रमण करके, न समधिरोहति, उस पर कब्जा नहीं कर पाता है। कौन नहीं कर पाता है कब्जा? बुढ़ापा। तो कहने का तात्पर्य यही है कि हर एक इंसान को बुढ़ापा आने वाला है, मगर जो बुढ़ापे के लक्षण है वो नहीं दिखते हैं। किसके ऊपर? जो व्यायाम करता है वो हमेशा तंदुरुस्त रहता है, तो उस पर वो बुढ़ापा कब्जा नहीं कर पाता है, ऐसे यहाँ बताया। यतः, क्योंकि अभी यहाँ यतः हमने ब्रैकेट में दिया है, उसका कारण यही है कि वो श्लोक में शब्द नहीं है, वो अव्यय है यतः, तो श्लोक में नहीं है, मगर मीनिंग के लिए हमने वो लिया है। यतः क्योंकि व्यायाम अभिरतस्य, क्योंकि व्यायाम में जो तल्लीन है, मतलब जो हमेशा व्यायाम करता है, उसके मांसम स्थिरी भवति, उसके मांस, उसके हाड़ मांस मजबूत हो जाते हैं, उसके वजह से बुढ़ापा उस पर असर नहीं करता है, ऐसा ही उसका मीनिंग है। श्लोक नंबर सिक्स, व्यायाम स्विन्न गात्रस्य पद्भ्याम उद्वर्तितस्य च व्याधयो नोपसर्पन्ति वैनतेयम इव उरगाः वयोरूपगुणैर्हीनम अपि कुर्यात् सुदर्शनम। अब अन्वय, अन्वय के साथ अर्थ समझ लेते हैं। पद्भ्याम उद्वर्तितस्य, पद्भ्याम मतलब दोनों पैरों द्वारा, उद्वर्तितस्य ऊपर उठने वाला, मतलब ऐसा व्यायाम कि जो दोनों पैरों द्वारा ऊपर उठा जाता है, उस व्यायाम का व्यायाम स्विन्न गात्रस्य मतलब व्यायाम के द्वारा स्विन्न गात्रस्य पसीने से लथपथ ऐसा शरीर, ऐसे शरीर के पास च और, और मतलब यहाँ दो लेना है, दो मतलब पैरों द्वारा ऊपर उठने वाले व्यायाम के पास और व्यायाम के द्वारा पसीने से लथपथ ऐसे शरीर के पास व्याधय न उपसर्पन्ति, बीमारियां नहीं आती, ऐसे शरीर के पास बीमारियां नहीं आती, मतलब जो व्यायाम करता है उसके पास बीमारियां बिल्कुल नहीं आती। यथा जैसे वैनतेयम उरगः इव न उपसर्पन्ति, हमने यहाँ ब्रैकेट में इसलिए दिया है, या तो वो शब्द श्लोक में नहीं है या तो हमने वो डबल लिया है मीनिंग समझने के लिए। यथा जिस तरह से वैनतेयम गरुड़ जो होता है, उरगाहा मतलब जो सांप, इव न उपसर्पन्ति मतलब गरुड़ के पास सांप नहीं आते, उसके नज़दीक भी नहीं आते, उसे देखकर ही भाग जाते हैं। तो उस तरह से जो व्यायाम करता है उसे देखकर ही बीमारियां भाग जाती है, ऐसा कहने का तात्पर्य। वयोरूप गुणैः हीनम अपि, वयः मतलब आयु, एज, रूप मतलब सुंदरता, सौंदर्य, गुण मतलब गुण, तो इससे जो रहित है, हीन मतलब रहित, मतलब जो इसके पास नहीं है, ये ऐसी क्वालिटी जिसके पास नहीं है, जिसका एज ठीक से नहीं है, जिसका, जिसकी सुंदरता नहीं है, मतलब जो सुंदर नहीं दिखता है, ऐसे व्यक्ति भी सुदर्शनम कुर्यात, व्यायाम के द्वारा वो सुंदर दिखता है। जो हमेशा व्यायाम करता है उसका शरीर एकदम धष्ट-पुष्ट बनता है और उससे वो सुंदर दिखता है। या वो दिखने में सुंदर ना हो या उसका वो काला हो, कैसा भी हो, मगर व्यायाम करता है तो दिखने में एकदम अच्छा दिखता है, एक तेजस्वी दिखता है।
श्लोक नंबर सेवन, व्यायामं कुर्वतो नित्यं विरुद्धम अपि भोजनम विदग्धम अविदग्धम वा निर्दोषम परिपच्यते। अन्वय, नित्यम व्यायामं कुर्वतः, जो नित्यम हमेशा व्यायाम कर रहा है, कुर्वत कर रहा है, ऐसे व्यक्ति का विरुद्धम भोजनम अपि, विरुद्ध मतलब बेकार भोजन, विरुद्धम भोजन मतलब बेकार भोजन, जो खराब भोजन है, खराब खाना है, वो भी, अपि मतलब भी, विदग्धम, विदग्धम मतलब जो पका हुआ है, अच्छा पका हुआ है, और अविदग्धम जो ठीक से पका नहीं है वो भी निर्दोषम परिपच्यते, बिना नुकसान के पच जाता है। निर्दोषम परिपच्यते मतलब बिना नुकसान के पच जाता है। मतलब जो व्यक्ति हर रोज व्यायाम करता है वो कुछ भी खाए तो पच जाता है, मतलब उसे भी कोई भी बीमारी नहीं होती है। नहीं तो क्या होता है, हम कुछ थोड़ा सा गलत खा जाते हैं तो हम तुरंत बीमार पड़ जाते हैं, क्योंकि हमारा शरीर व्यायामी शरीर नहीं है, इसकी वजह से हम कुछ भी सहन नहीं कर पाते। तो कहने का तात्पर्य यह है कि जो व्यायाम करता है वो कुछ भी सहन कर सकता है। श्लोक नंबर एट, व्यायामो ही सदा पथ्यो बलीनाम स्निग्ध भोजिनाम सच शीते वसंते च तेषां पथ्यतमः स्मृतः। अन्वय, ही स्निग्ध भोजिनाम बलीनाम व्यायामः सदा पथ्यः। निश्चय ही, ही मतलब निश्चय ही, स्निग्ध भोजिनाम जो तेल में भिगा हुआ भोजन करते हैं, स्निग्ध भोजन मतलब जिन्हें ऑयली खाना ज़्यादा पसंद है या जिनमें बहुत स्पाइसी खाना ज़्यादा पसंद है, ऐसे जो बलवान लोग हैं, बली नाम व्यायाम सदा पथ्य, ऐसे लोगों को हमेशा व्यायाम करना चाहिए, क्योंकि ऑयली तो खाना नहीं चाहिए, मगर यदि वो खा रहे हैं तो उन्हें व्यायाम करना बहुत जरूरी, उनके लिए वो कल्याणकारक है। सच शीते और वह, वह स मतलब वह, वह मतलब वो व्यायाम, शीते वसंते च तेषां पथ्यतमः स्मृतः, वो व्यायाम उनके लिए शीते मतलब ठंड के मौसम में, सर्दी के मौसम में, वसंते वसंत ऋतु में मतलब समर के मौसम में, तेषां उनके लिए पथ्यतमः स्मृतः कल्याणकारक कहा गया है। यदि वो व्यायाम करते तो हर कुछ सहन कर सकते हैं, यदि व्यायाम नहीं करोगे तो बहुत प्रॉब्लम हो जाएगी। श्लोक नंबर नाइन, सर्वेषु ऋतुषु अहरहः पुंभिरात्महितैषिभिः बलस्यार्धेन कर्तव्यो व्यायामो हन्ति अतो अन्यथा। तो अब अन्वय, अतः इसलिए, इसलिए मतलब कि यदि आपको बीमार नहीं पड़ना है तो इसलिए क्या करना चाहिए, आत्महितैषिभिः जो खुद का कल्याण चाहते हैं उनके द्वारा, ऐसे पुंभी ऐसे इंसानों के द्वारा, सर्वेषु ऋतुषु सभी ऋतुओं में, अहरह प्रतिदिन, बलस्य अर्धेन आधी शक्ति के द्वारा, मतलब हमारे अंदर जो शक्ति उसकी कम से कम आधी शक्ति के यूज करके व्यायाम कर्तव्य, व्यायाम करना चाहिए, अन्यथा नहीं तो हंती, वह नष्ट हो जाता है। वह मतलब कौन? वह इंसान जो व्यायाम नहीं करता है। इसलिए हर रोज व्यायाम करना चाहिए जो खुद का कल्याण चाहता है। यदि व्यायाम नहीं करोगे तो कमजोर हो जाओगे और कमजोर हो जाओगे तो नष्ट हो जाओगे। श्लोक नंबर टेन, हृदिस्थान स्थितो वायुर्यदा वक्त्रं प्रपद्यते व्यायामं कुरुतो जन्तोस्तद्बलार्धस्य लक्षणम। तो पहले अन्वय, यदा व्यायामं कुर्वतः जन्तोः, जब व्यायाम करने वाला जो इंसान है उस इंसान के हृदिस्थ अनस्थितः, हृदय में जो स्थित वायु है वो वायु वक्त्रम प्रपद्यते, जब मुख को प्राप्त हो जाती है, जब मुख में आ जाती है तो उसे ही बलार्धस्य लक्षणम, उसे ही आधे बल का लक्षण कहा जाता है। आधा बल मतलब हमारे अंदर जो शक्ति होती है उसका जो आधा बल, आधी शक्ति मतलब क्या है, तो वह यहाँ बताया गया है कि आधी शक्ति मतलब व्यायाम करने वाले इंसान के हृदय में जो सांस होती है, सांस चलती है, जब वो मुख में आ जाती है तो वही आधे बल का लक्षण है। श्लोक नंबर ग्यारहवा, वयो बल शरीराणि देश कालाशनानि च समीक्ष कुर्याद व्यायामम अन्यथा रोगम आपनुयात। अन्वय, वयः बल शरीराणि देश काल अशनानि च समीक्ष व्यायामम कुर्यात अन्यथा रोगम आपनुयात। तो व्यायाम करना है तो कैसे करना चाहिए वो यहाँ बताया गया है। तो वयः, हमारी आयु कितनी है वो भी ध्यान रखकर व्यायाम करना चाहिए। बल, हमारी शक्ति कितनी, हमारे पास कितनी ताकत है, हमारा शरीर कैसा है, शरीरानी हमारा शरीर कैसा है, देश काल, वो देश वो स्थान कैसा है, वो समय कौन सा है, अशनानी भोजन मतलब हम क्या खाते हैं क्या नहीं खाते हैं, वो सब समीक्ष, वो सब देखकर व्यायामम कुर्यात, व्यायाम करना चाहिए, अन्यथा नहीं तो रोगम आपनुयात, आप बीमार हो जाओगे। जो भी है, जो ऐसा व्यायाम करेगा बिना सोचे समझे, मतलब शरीर उसका कैसा है, वो क्या खाता है क्या पीता है, उसका सामर्थ्य कितना है, ये सब बिना ध्यान दिए जो व्यायाम करता है वह बीमार हो जाता है। तो व्यायाम करना है मतलब सब ध्यान में देख करके हमारे शरीर को कौन सा व्यायाम अच्छा रहेगा, हमारे शरीर को कौन सा व्यायाम अच्छा नहीं रहेगा, ये सब सोच समझ कर व्यायाम करना चाहिए। तो इस तरह से आज हमने व्यायाम का महत्व इस चैप्टर से समझ लिया है। आगे हमने क्वेश्चन आंसर दिया है, आप वो देख लीजिए। धन्यवाद।